हाई एवरीवन, यह वाचिंग इन डिवर्फर्यू आज हम लोग बात करने वाले हैं राष्टपति और राजपल के छमादान के सक्तियों के बारे में जिसको हम लोग पावर अवदा प्रेसिडेंट और गवर्नर बोलते हैं तो सबसे पहले हम यह जाने का कोशिस करेंगे कि जैसे हमारे देश में पहपूराने इतिहास में हम लोग देखे हैं कि सारा सज्जा, सारा गलतियों का माप करने का सिर्फ एक ही आदमी होता था वो होता था राजा और आज कल के जुग में हम देखते हैं कि हमारे हाँ जो समिधान द्वारा परदत अधिकारों के अंतरकत प्रेसिडेंट और गवर्नर अव दे कंसरेंड एस्टेट के पास कुछ माफी का पावर है तो सबसे पहले हम यह जानना चाहेंगे कि लोग माफी के लिए किस-किस बज़ा से पहुँचते हैं सबसे पहले बात यह होता है उसमें कि जो आदमी कोई भी आदमी अगर किसी मुकदमे में फासी का सजा पाया या जीवन करावास पाया या वो उसे सजा दे दिया गया है न्याले द्वारा और जेनरली लोग सुप्रिम कोट तक सजा कनफर्म होने के बाद ही अप्रोच करते हैं और ज्यादा तर हम लोग जो देखते हैं जो भी केसे जाते हैं उसमें से मैक्सिमम केसे जो फासी से समंधित रहता है उसी पर आज हम लोग बात करने वाले हैं तो सबसे पहले हम लोग कुछ खास सब्दों में जो basic keywords है जो basic terminology है उस पर धियान देने का कोशिज करते हैं जैसे सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि in the course of discussion जो सब्दाएंगे उसमें से जैसे reprive है, respite है, commutation है, suspension है, remission है, court marsal है और अगर हम बात करें constitutional law के सब्दों में तो यह जो constitutional law होता है खास करका related to pardon यह थोड़ा सा technical होता है तो मैं चाहूंगा कि अगर कोई भी a student है जो चाहे law पढ़ रहा हो या law से संबंधित कोई किसी topic पे research कर रहा हो या फिर law के साथ कोई commission के exam में बैठने वाला हो या judicial exam में दिनने वाला हो तो उसको इससे फाइदा burner के power है दोनों के power है उसमें क्या difference है और इसके बाद फिर हम लोग देखेंगे कि जैसे हम लोग के देश में article 50 के हिसाब से separation of judiciary from executive सबका power का अपना limitation है कौन कितना power exercise करते हैं तो फिर executive कैसे judicial power exercise करता है वो भी हम लोग देखेंगे अगर कोई आदमी कन्विक्ट हो जाता है उसे माफे मिल जाता है उसके बाद भी कैसे वो चुनाव लड़ने से disqualify हो जाते हैं और इन सबों के अलावे आप ध्यान से देखते रहेंगे कि कुछ case laws के बारे में हम लोग discuss करेंगे जिसमें जो most important है जिसको हम लोग रूपा आसो खुर्रा वरसे करेंगे अफजल गुरु और याकूब मेनन के बारे में तो मैं यह कहना चाहूंगा कि अगर इसके नए वीडियो जो भी आते रहेंगे उसका अपडेट आपको मिलते रहेगा तो सबसे पहले देखिए गौड से हम लोग यह बताना चाहेंगे कि कोई आदमी कैसे प्रेसिडेंट के अप्रोच करने के पहले उसका में देखिए होता है कि कोई आदमी जब उससे फांसी का सजा मिलता है तो फांसी का सजा मिल गया मैक्सिमम जितने भी आज तक आपने पार्ड़निंग का पेटिशन बिफोर दे प्रेसिडेंट सुने होंगे याकूब मेलन क का मामला हो अफजल गुरू का मामला हो सबों में जब केस सुप्रिम कोर्ट भी अफ़र्म कर दिया तब आते हैं तो इसके लिए सबसे पहले क्या होता है कि हम बेस से चलते हैं कि सबसे पहले कोई सेशन कोट किसी भी बेक्ती को किसी सजा में सेशन कोट उसको दोसी करार करत जेनरली वैसे केसे होते हैं जिसको हम लोग rarest of the rare doctrine बोलते हैं जैसा सिधान्त निर्भया केस में और उसके पहले भी ये सिधान्त पर्तिपादित हुआ था तो जैसे ही सेशन कोट किसी को मिर्तु का दंड का आदेश पारित करता है तो CRPC की धारा 366 के तहत उसको पहले इस सज सजा को हाई कोट से कनफर्म करा जाता जैसा कि आप इधर नीचे देख सकते हैं कि सबसे पहले किसी भी वेक्ति को सेशन कोट से जैसे ही सजा हुआ उसके बाद उसे हाई कोट में अपील करके वो सजा को कनफर्म कराते हैं सजा के कनफर्मेशन होने के बाद जब हाई कोट भ फिर फिर वो सुप्रिम कोट पहुंचते हैं उसके खिलाप अपील करते हैं जैसा कि आप यह देख रहे होंगे टायर 1, टायर 2, टायर 3 हमारे यहां जो डिसेरी का तीन सिस्टम है सबसे पहले सेशन कोट उसमें भी और कोट सोते हैं नीचे के न्याले लेकिन हम अभी फिर सिर सुप्रिम कोट का दरबाजय खट-खट आता है उसके बाद फिर हम आगे देखते हैं कि जब यह सजा जब सुप्रिम कोट भी किसी सजा को बरकरार रखता है तो फिर जो कनफिक्ट होता है उसके बाद फिर कुछ जुडिसियल सिस्टम में रिभ्यू के लिए पेटिशन तो है जो कनफिक्ट है तो फिर वो बोलेगा कि अब क्यूरेटिव पेटिशन डालते हैं क्योंकि वो पहले का जो जजमेंट है उसमें कुछ कमी रह गया उसको क्योर करने का जरूरत है अगर यहां भी सुप्रिम कोट से उसको राहत नहीं मिलता है सजा में सजा के बिंदू पे तब कोई भी विक्ती लिखित रूप में आबेदन प्रेसिडेंट महोदे या गवर्नर के जब फासी की सजा होती है तो सिर्फ प्रेसिडेंट महोदे के हाँ है वो अपील फोर क्लिमेंसी पारड़ान फोर गिवनेस यह सब जिस नाम से भी बोली है वो छमादान की सक्तिया जैसा कि हमारे समिधान के धारा अर्टकेल 72 में लिखा हुआ है तो रिवीव पेटीशन के लिए यह है रिक्वार्मेंट कि जैसे ही सुप्रिम कोट सजा दिया उसके 30 दिनों के अंदर किसी को रिवीव पेटीशन दाखिल करना होता है जैसा कि अभी हम हाली में देखे एक रुपे की भाइन दिया गया तो उन्होंने हाल ही में क्या डाला है रिवीव पेटीशन डाला है सुप्रिम कोट के आदेश के खिलाफ जब जब रिवीव पेटीशन में भी किसी को वो नहीं मिलता है राहत नहीं मिलता है तो वो फिर क्यूरेटीव पेटीशन डालता है ये बहुत famous case है, इसी से curative petition का जनम माना जाता है, इसमें एक family का dispute था और उसी से related case में Supreme Court ने ये तय किया कि in order to avoid miscarriage of justice and prevent abuse of process के लिए or for the violation of principle of natural justice, इन उद्देशों के लिए जैसा कि आप स्क्रीन में देख रहे हैं, इन उद्देशों के पूर्ती के लिए curative petition डाला जाता है, अब हम फिर आगे का discussion करेंगे, अगर देखिए अगर आपको अगर इसमें से कोई कोई matter ठीक लग रहा हो, ता आप इसमें से a screenshot भी ले सकते हैं, फिर आगे हम देखते हैं कि हमारे समिधान के article 72 में क्या क्या प्रभीजन है, इसको sort में हम लोग ऐसे समझें, कि राश्टपती को किसी भी अपराध में सिध्ध दोस्ठ हराए गए बेक्ति के लिए, छमा उसक सेना न्याले ने दिया हो, उन सभी मामलों में जिनमें दंड या दंड दंड देस ऐसे के विरूत दिया गया हो, जिसमें संग की करचपाली का सकती का विस्तार हो, या उन सभी मामलों में जिनमें दंड देस, मिर्तु दंड देस समझ गया होंगे कि हमारे राश्टपती महो के पास भी है तो लोग कब किसको एप्रोच करें तो इसका बेसिक अंतर आप देख सकते हैं जो स्क्रीन पे आपके स्क्रीन में अपियर हो रहा होगा कि राष्टपती की छमादान की सक्तियां जहां पे कोई सेना नियाले द्वारा कोट मार्सल की सजा किसी वेक्ति को दी गई है उसमें ऐसा प्रोभीजन नहीं है दूसरा आंतर हम यह देखते हैं कि राष्टपती महदे के छमादान की जो सक्ति है वो पूरा यूनियन जहां तक के एक स्क्यूर्टी पावर अफ यूनियन है संग की कार्जपालिका सक्ति का विश्थार जहां तक है वहां तक प्रेश राष्टपती की छमादान की सक्तिया मिर्तु दंड के आदेश के खिलाब भी लोग राष्टपती की दरवाजा खटखटा सकते हैं लेकिन ऐसा कोई कन्विक्ट जिसे दोस सिधन्याले द्वारा ठाराया गया है उस आदमी को वो वेक्ति वो गवर्णर के यहां अपील पा कलना है कि पार्डॉनिंग पार में कौन और कौन से सब्सक्राइब बिदी सिधन्याले कि का खटी का क्या सकते हैं कि अब सक एक यहां आप इसे ध्यान से दिखिएगा कि राष्टपती के छमादान की जो सक्तियां हैं, अगर राष्टपती महोदे ने आठकिल 72 के तहट अगर किसी बेक्ती को मिर्तु दंड की सजा या जीवन करवास की सजा से अगर उन्हें पार्डन कर दिया, छमा कर दिया, तो वो बेक्ती उ तभी तरह के अपराद से मुक्त हो जाता है, जैसा कि वो अपराद करने के पहले था, अब आपके दिमाग में आ रहा होगा, कि कोई आदमी अगर राष्टपती के हैं अप्रोच हमा के लिए करेगा, तो क्या सिर्फ आवेधन देने से काम चला जाएगा, हाँ, आवेधन द अपराद से मुक्त हो जाता है, तभी ये राष्टपती के हैं लिखित आवेधन देते हैं, उसके बाद उस मरसी पेटीशन जो लोग दाखिल करते हैं, जो कनविक्ट दाखिल करते हैं, उस पे हमारा जो देश का ग्रिह मंत्राले है, वो संबंधित राज जहां पे उनका के चला था, और जहां उन्हें सजा मिली थी, उस राज से हमारे ग्रिह मंत्राले उसका रिपोर्ट लेता है, उसका उपिनियन लेता है, और उसके बाद हमारा जो देश का ग्रिह मंत्राले है, वो अपना रिकॉमेंडेशन प्रेसिडेंट को भेजते हैं, कि आप इसे माप कर स तो सबसे पहला बात है जो हम यहां पे देखी रहे होंगे आप इसमें चार अधिकार हैं उसमें क्या क्या कर सकते हैं तो चाहे तो सजा का कम्मिटेशन कर सकते हैं जिसको हिंदी में लगू करन कहते हैं तो लगू करन में क्या होता है कि आप देख सकते हैं कि एक सजा के बदल जिसको हम लोग बोलते हैं कठोर या ससरम करवास राष्टपती महोदे अगर चाहें तो लगुकरन के तहत लगुसजा के लगुकरन के तहत उसे कठोर करवास को simple imprisonment जिसको साधारन करवास में बदनने का आदेश दे सकते हैं जो बेकती वहां राष्टपती महोदे के हां अप अप्रोच किया जिसको हम लोग सजा का लगुकरन कहते हैं दूसरा है जिसको हम लोग रिप्राइब बोलते हैं या हिंदी में प्रविलंबन बोलते हैं इसका मतलब यह होता है कि सजा को कुछ दिन के लिए stay करें हां कि अगर कोई व्यक्ति मान लिजे कि Supreme Court में आपील किया उसके बाद उसका वो तारिक हा गिया execution का कि अब उसको हैं कर देना है तो राष्टपती के हैं सबसे पहले रिप्राइब के तहत क्या करेंगा कि भाय हमको अभी सजा का कमटेशन या पार्डन के लिए application देना है राष्टपती महोदे के हां या governor के हां तो उसके लिए वो क् उसके दिन के लिए रोका जाता है या ऐसा ने कि सजा इनका खतम होगी अब जो तीसरा हां थियार है जिसके तहत राष्पती महोदेश हमादान के सक्तियों का उप्योग करते हैं जिसको हम लोग respite बोलते हैं जिसको सुध हिंदी में निलंबन जाता है on a special ground जैसा कि नाम से नहीं आप समझ रहे होंगे कि जैसे मानली जी कि कोई offender है सजायाफता है और वो pregnant woman है अगर कोई insane person हो जिसका मानसी खालक ठीक नहीं हो कोई ऐसा बेक्ति हो जो physically disabled हो चुका तो ऐसे बेक्तियों को रास्ट बाती महोदे या हमारे governor महोदे मानभी ये अधार पर या वो सजान के सक्तियों का परियोग करते हुए उसको निलंबन कर सकते हैं उसके सजा को तो ये हुआ तीसरा पार्डन के छमा के अलावे ये तीसरा हुआ और चौथा सक्ति है जिसको हम लोग remission और हिंदी में परिहार बोलते हैं परिहार में क्या होता है कि सजा उनका खतम नहीं कर दिया जाता है लेकिन उसके जो करेक्टर उसका जो गून है सजा के जैसे अगर मान लिजे कठोर करवास है तो उनको कठोर करवास में ही रहना होगा ऐसा नहीं है कि जैसे हम का मुटेशन में सधारन करवास में परिवर्तित कर दिये तो परिहार में राजपती महोदे बो अधारन करवास नहीं, 20 साल कर दे सकते हैं, आज इवन को 20 साल में बदल देंगे, आज इवन को 10 साल में बदल देंगे, तो इसी को हम लोग rigorous imprisonment, simple imprisonment ये सब बोलते हैं, RIC, SI, लेकिन remission में क्या होता है, आप ध्यान से सुनियेगा, remission में सजा के नेचर को नहीं बदलते, सजा के अबदी को सिर्फ बदला जा सकता है, जैसा कि आप आज स्क्रीन में देख रहे होंगे, कि एक साल का सजा अगर किसी को मिला है, राष्टपती महोदे अगर उसके सजा को परिहार करते हैं, तो एक साल के कठोर करवास को वो 6 महीने के कठोर करवास में बदल देंगे, ये ह हुआ हमारा रिमीशन, अब इसके आगे हम देखेंगे कि एक्सक्यूटिव के, आप दिखें, कितना मुश्किल लग रहा है, कि हम जानते हैं हमारे देश में सेपरेशन और पावर है जूटिशेरी एक्सक्यूटिव का, लेकिन एक्सक्यूटिव को भी छमादान के सक्तिया जैसा कि आप देख रहा हूंगे कि CRPC भारतिय जो Criminal Procedure Code है, 1973 का, उसके सेक्षन 432, 433, 433 से 434 और 435 में तथा भारतिय दंड विधान की धारा 54 और 55 में ऐसी सक्तियां दी गई है जिसमें एक्सक्यूटिव ही इंडारेक्ट रूप से पाड़न का पावर का इस्तिमाल कर सकत जैसे हम लोग कभी-कभी सुनते होंगे कि हर स्टेट में मैक्सीमम स्टेट में बनता है स्लप रूप जिसको राज सजा पनरिचन परशत बोलते हैं यह मुख मंतरी के धिशता में आधिस्तुट रूप से भीवड बनता है होता है हां और इन ग्रांट के अधार पे जो हमारे बहुत बहुत ही असानी हम हम समझा रहे हैं आप बिलकुल असानी पुर्वक इसे समझ रहा होंगे अगर आपको कोई भी दिक्कत हो related to pardoning power of president तो आप सिधे सिधे comment works में direct सबाल पुछे मैं आपके सबाल का immediate जवाब दूँगा अब हम आगे देखते हैं कुछ cases के बारे में हम देखते हैं अगर जैसे अगर कोई law से research या कुछ खास case के बारे में आपको interest है कि अफजल गुरु के case में क्या हुआ था या को मेनन के case में क्या हुआ था तो आईए मैं इसके बारे में थोड़ा सा सारांस बताता हूँ कि जैसे अफजल गुरु जो परलियमेंट अटेक में दोसी पाए गए थे और उसमें क्या हुआ था कि UPA का सरकार था और प्रेसिडेंट के हाँ पिंडिंग था तो वो नेचुरली कहां आता है पेटिशन बारे सरकार के पास बारे सरकार करीब करीब तीन साल की देरी उसके मरसी पेटिशन को गरांट या रिजेक्ट करने में लगा दिये अब देखिए इससे क्या पता चलता है कि जो पावर है प्रेसिडेंट का या गवर्नर का ये एक तरह सरी पोजिट्री टैप से इस्तेमाल होता है कि वहाँ पे डाल दिये अब जब सुनवाई हो कब सुनवाई हो सरकार कब चाहेगा उसके हिसाब से सुनवाई होगा दूसरा हम देखते हैं जैसे याकूब मेनन का केस मामला देखते हैं याकूब मेनन के केस में क्या हुआ था खुनको भी डेथ संटेंस हुआ था जोACE चाहित है चाहित हुए लेकिन उसके बाद क्या है। एक petition governor के यहां उनके हां से reject हुआ फिर वो ले हुआ उनके reject करने का तरीका सही नहीं है फिर Supreme Court पहुँच गया कि इनका तरीका ठीक नहीं है फिर इन्होंने राश्च्पती के हां लगाया मने इस तरह से राश्च्पती महोदे और governor के यहां और फिर उस आदेश का करके Supreme Court पहुँचते इस तरह से आप यह भी देखे होगा कि दो बजे रात को Court भी हमारा जो उस्तम न्याले है माननी उस्तम न्याले के नाधी इस लोग बैठे थे और इस पे सजा सुनवाई और फाइनली क्या हुआ कि दो तीन बजे तक कि इनका भैसला चला और उसके गएरा भी होता है यह आप ध्यान रखेंगे इसके बाद हम लोग देखते हैं कुछ important case law के बारे में तो जैसा कि आप चानते हैं कि रूपा आसोख हुरा भड़ से ससोख हुरा का जो case है इसी security petition का जनम हुआ हमारे देश में इसमें एक चली में एक family dispute था और उसमें divorce का मामल था 494 जो हिंदू marriage act में है दुबारा साधी करने का मने इस तरह से बहुत सारे मामला तो supreme court ने बोला कि भाई अगर कोई गलती हो या principle of natural justice का violation है तो आप curative petition जरूर डाल सकते हैं दूसरा बात जो आप देख सकते हैं यहाँ पर जो दीख रहा है आपको असपास टूप से यह केहर सिंग का केफ इसमें क्या था कि यह इंदरा गांधी के हत्या का केस सीन पर चला था यह दोसी पाये गये थे और मर्सी पेटिशन राजपती महोदे के अहां गया था तो उसमें यह चैलेंज किया गया था supreme court में कि president जो act करते हैं article 74 के अंतरगत upon the advice of the prime minister supported by council of minister तो council of minister तो पूरा congress का था उसमें, congress का council of minister है, congress का prime minister है तो वो जो advice देगा president को वो तो impartial होगा नहीं, इसी को लेके यह केहर सिंग का case हम लोग जानते हैं कि उसके impartiality को लेके challenge किया गया था, फिर अगला case जो तीसरा है जो हम यहां पे रखे हैं अपने discussion के लिए यह है Maru Ram versus Union of India इसमें Supreme Court में यह Maru Ram के तरफ से case file किया गया था कि actually में हुआ किया था कि अगर कोई president, कोई मुखमंतरी का बेटा था उसके जनम दिन में amnesty type के maximum लोग को सजा माप कर दिया जा रहा था तो इसमें Supreme Court ने बड़ा कड़ा परति किया ब्यक्त किया था तो उस दिन पे maximum जो कैदी लोग है उनको हम छोड़ दे एक्सक्यूटी पावर अफिस्टेट तो यह गलत है यह ठीक नहीं और जो चोथा महत्पुन केस है जिसको आप देख सकते हैं यहां पे सरच चंद्र रावा भरसेश खागेंद्रनाथ इसमें यह हुआ था कि अगर जोड़ी सीयरी आपको सजा मुकरर कर दिया और वो सजा आप एक्सक्यूटीव के थूरू पाड़निंग पावर के थूरू अगर आपको माफ कर दिया गया है तो इसका यह मतलब नहीं हुआ इसका मतलब यह हुआ कि जो आप सजा आपको दिया गया है वो सजा आप नहीं कर सकते हैं वो काटना नहीं पड़ेगा लेकिन आप सेक्षन 7B अफ लोग परतिनिधित अधनियम उन्हें स्वेकामन की धारा 7B के हिसाब से चुनाव के लिए अयोग घोसित किये जाएंगे है ना तो इसी मुद्धे पर उनका चुनाव वो चुनाव से आयोग घोसित हो गया थे तो यह बड़ा महत्पुर्ण निर्ने है जो अतिहासिक माना लैंड मार्क जण्जमेन है सुप्रिम कोट खास करके उन लोगों के लिए जो लोग लोग से रिसर्च करना चाहते हैं या प्रेसिडेंट का जो पाबर है उसका उप्योग हमारे अन्थिम के छे राष्टपती महोदे द्वारा कब-कब कितना इस्तमाल किया गया यह सिर्फ आपकी जानकारी के लिए यहाँ पे हमने रखा है आप चाहे तो इसका स्क्रीन सौट लेके भी रख सकते हैं अपने जानक खरजी महोदे इनके समय में सबसे जादा 49 cases disposed of हुआ था mercy petition जिसमें से सिर्फ साथ को इन्होंने commute किया था और 42 को इन्होंने reject किया था जिसमें समझें कि 42 लोग को सजा काटना ही पड़ा था फिर हम एक बात पर और चर्चा करना चाहते हैं कि स्रीमति परतिवा देवी शिं disposed of हुआ जिसमें से हम देख सकते यहां पर कि जो सबसे ज़्यादा mercy petition को commute किया गया था ये श्रीमति परतिवा देवी सिंग पाटिल राजपती महोदे के समय ही किया गया था तो आप objective questions of commissions बगरा का exam या आप UPSC के exam देंगे उसमें ये ध्यान रखना होगा कि सबसे ज़्य ज़्यादा commute के सजा का किसके समय हुआ और सबसे ज़्यादा rejection mercy petition का कब हुआ और सबसे last में हम ये ज़ कहना चाहेंगे कि अगर आपको रेली में ये वीडियो पसंद है तो आप like, subscribe और share जरूर करेंगे और पेल आइकोन को दबाना नहीं भूलेंगे और thank you for being with us धन्यवाद करेंगे हुआ करेंगे हुआ है